नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं कि भगवान को भोग लगाते समय हम किन चीज़ों का ध्यान रखें। कहीं आप भी तो पूजा के समय ये गलतियाँ नहीं दोहरा रहे। जाने भगवान को प्रसाद अर्पित करने का सही तरीका। हिंदू परिवारों में नियमित रूप से देवी देवताओं की पूजा की जाती है। भगवान को प्रसाद का भोग लगाना पूजा का जरूरी हिस्सा माना गया है, लेकिन हम कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं प्रसाद लगाते समय, तो हमें कुछ नियमों को ज़रूर अपनाना चाहिए। माना जाता है कि इन नियमों को अपनाने से दोगुना फल मिलता है। कई लोग भोग लगाने का महत्व और इसके नियम पूरी तरह नहीं जानते, इसलिए यह जानना जरूरी है कि भगवान को अर्पित किए जा रहे भोग का क्या नियम है। माना जाता है कि नियमों का पालन करने से ही भोग स्वीकार्य स्थिति में आता है। भोग का समय क्या होना चाहिए? भोग के समय का हमें खास ख्याल रखना चाहिए। जिस वक्त पूजा कर रहे हैं उस वक्त भोग लगाना चाहिए। इसके लिए घर के सभी लोगों को साथ होना चाहिए। भोग लगाने के बाद भगवान के सामने कुछ देर तक उस भोग को रखेंगे और फिर पूजा के बाद सभी लोगों में इसे बांट देना चाहिए। भोग लगाने का पात्र कैसा होना चाहिए? सोना, चांदी, तांबा, पीतल, मिट्टी या लकड़ी का होना चाहिए। स्टील या प्लास्टिक के बर्तन में भगवान को भोग नहीं लगाना चाहिए। भगवान को भोग लगाते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? झूठा भोग भगवान को बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। कई बार लोग क्या करते हैं, प्रसाद में से ही लोग खाना शुरू कर देते हैं। भगवान को झूठा भोग कभी नहीं लगाना चाहिए। अगर घर में ज़्यादा लोग हैं, भोजन को लेकर चिंता है, तो पहले से ही एक बर्तन में भगवान के लिए भोग निकाल लें, फिर उसे अलग रखें और फिर बाकी का खाना लोग खा सकती हैं। इसलिए झूठे भोग को शास्त्रों में बहुत अशुभ बताया गया है। भगवान को हमेशा सात्विक भोग लगाएं। भोग में तामसिक पदार्थ शामिल नहीं करने चाहिए। आप भले ही लहसुन प्याज खाते हों, लेकिन भगवान को भोग जब अर्पण कर रहे हैं तो इस भोग में प्याज और लहसुन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। भगवान को साफ सुथरा, ताज़ा और सात्विक भोजन अर्पित करें। प्रसाद को सब में बांटना चाहिए। कई बार लोग प्रसाद खुद ही खा लेते हैं, लेकिन ये गलत है। पूजा के बाद प्रसाद यानी भोग को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में बांटना चाहिए। चाहे किसी के पास एक तिनका ही आए, लेकिन प्रसाद जितना बांटा जाता है वह उतना ही फल देता है। प्रसाद को व्यर्थ बिल्कुल नहीं करना चाहिए। कई बार भोग लगाने के बाद प्रसाद यूं ही मंदिर में रखा रह जाता है, ऐसा नहीं करना चाहिए। भोग लगाने के कुछ देर बाद प्रसाद बांट कर खा लेना चाहिए, इससे प्रसाद का फल मिलेगा। किन किन चीज़ों का हम भोग लगा सकते हैं? हलवा, खीर, गुड़, मठरी, लड्डू, चपाती, पूरी, दाल भात, सब्जी। शास्त्रों के अनुसार अगर आपके पास कुछ उपलब्ध नहीं है तो आप खीर का भोग भी लगा सकते हैं। भोग लगाने का क्या सही तरीका है? विष्णु भगवान को अगर हम भोग लगाते हैं तो भगवान के दाएं हाथ की तरफ भोजन रखना चाहिए। शुद्ध जल का पात्र साथ में रखना चाहिए। सबसे पहले शुद्ध जल हाथ में लेकर भगवान के सामने ज़मीन पर गोलाकार जल छिड़कें, इस पर भोजन की थाली रखें। दाएं हाथ में जल का लोटा तीन बार थाली उसके ऊपर से घुमाएं, कहें ओम अमृतो पस्त रणमसी स्वाहा।
फिर थोड़ा सा जल धरती पर छिड़कें। अब थाली को उठाकर मनोभाव से प्रार्थना करें कि भगवान भोग लगाइए, मंत्र का उच्चारण करें। शर्करा खंड खाद्यानि दधिक्षीर घृतानि च आहारम भक्ष्य भोज्यम च नैवेद्य प्रति ग्रहातम। अथवा आप ये भी मंत्र बोल सकते हैं, श्रीमन नारायणम नमः नैवेद्यम निवेदयामि। अब बाएं हाथ को अंजलि की तरह बनाकर दाएं हाथ से ग्रास मुद्रा बनाकर भोग को इस तरह से भगवान को समर्पित करें। सभी उंगली और अंगूठा मिलाकर अन्न को छुएं, फिर भगवान के मुख की तरफ जाकर कहें ओम समानाय स्वाहा। पानी अर्पित करें। कुछ समय आंखें बंद करके ध्यान करें, भगवान भोजन कर रहे हैं। इस समय घंटी बजाते हुए ओम नमो भगवते वासुदेव का जाप करें। इसी तरह संपूर्ण भोग लगाने से भोजन महाप्रसाद बन जाता है। इसे सभी घर वालों को थोड़ी-थोड़ी मात्रा में ग्रहण जरूर करना चाहिए, या फिर क्या करें, आप पूरे भोजन में इस प्रसाद को मिला दें। इसी प्रकार सभी भगवान को, जैसे शिव जी, माँ दुर्गा, हनुमान जी को बिल्कुल ध्यान से, मनोभाव से, इसी तरीके से सभी भगवानों को याद करते हुए आपको भोग लगाना है। खीर ना हो तो फल का लगाइए, फल ना हो तो फूल पत्ती का भोग लगाया जा सकता है, ये भी ना हो तो सिर्फ जल का भोग लगा सकते हैं। जल भी उपलब्ध ना हो तो ऐसी परिस्थिति में सिर्फ मनोभाव से भी भगवान को भोग लगाया जा सकता है।